Vaidya's Kitchen Show में आप सबका स्वागत है। आज हम बचका बनाएँगे। बचका हम आलू, बैगन और tamatar का बनाएँगे। आप अपने पसंद के अनुसार कोई भी सब्ज़ी ले सकते हैं। कद्दू, खीरा, करेला, जो भी आपको पसंद हो उससे आप इस तरह से बचका तैयार कर सकते हैं। बचका को आप दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। आप चाय के साथ इसे स्नैक्स के रूप में भी खा सकते हैं। यह खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। इसे बनाने के लिए हम तीन मुट्ठी चना दाल और तीन मुट्ठी चावल लिए हैं। इसे हम भिगो के रख देंगे। अब ये अच्छे से फूल चुका है तो इसे अब हम मिक्सी के जार में पीस लेंगे। चावल में हम एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच काली मिर्च डालकर चावल पीसकर इसका बैटर तैयार कर लेंगे। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे, दो पिंच हम हींग डालेंगे और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। चावल और चने दाल की जगह बेसन से भी बचका बनाया जा सकता है, वो भी काफ़ी टेस्टी लगता है। सब्जी को हम अच्छे से धो के साफ करके कट कर लिए हैं। अब इसमें हम चाट मसाला डालेंगे, नमक डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो बैटर हम तैयार किए हैं उसमें डीप करके हम इसे फ्राई करेंगे। तो कढ़ाई में हम तेल गरम कर लिए हैं। तेल सरसों का लें। सरसों तेल का बचका काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में। अब इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका तहे दिल से धन्यवाद। अब हम बचका को पलट लेंगे। इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। उम्मीद है बचका की रेसिपी आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ और इसे आप अपने किचन में ज़रूर ट्राई करें। अब अच्छे से फ्राई हो चुका है तो इसे हम तेल से निकाल लेंगे और इसे अब हम सर्व करेंगे। टेस्टी और क्रंची बचका बनकर तैयार हुआ है। इसे आप चाय के साथ खाएं या दाल चावल के साथ खाएं या कोई गेस्ट आए तो उन्हें भी आप स्नैक्स के रूप में सर्व कर सकते हैं। यह बिहार और झारखंड की फेमस रेसिपी है। इसे आप अपने किचन में ज़रूर ट्राई करें।
गर्मा गर्म बचका आप इंजॉय करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।